Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C S Payal Pokhli and इस particular video में हम पढ़ने वाले हैं क्लास इलेवेंथ का entrepreneurship subject का फोर्थ चैप्टर जिसका नाम है entrepreneurship as innovation and problem solving। और इसमें हम पढ़ेंगे case study किस चीज़ की, एक ऐसी चीज़ की जो आप मतलब आप ज़रूरी नहीं है लेकिन बहुत सारे लोग अपने ब्रेकफास्ट में खाते हैं, kellogg's के सीरियल्स की। यस, प्रीवियस case study थी हमारी के एफ सी से रिलेटेड और प्रीवियस case study थी हमारी जापानीज फिशिंग प्रॉब्लम से रिलेटेड। I hope आपने ये सारी वीडियोस देखी हैं, नहीं देखी हैं तो प्लीज़ जाके फट से देख लीजिए। ये सारी case studies आपके पूरे पेपर में कहीं ना कहीं हेल्प कर सकती हैं। सो, सारी अच्छे से पढ़िए और in case if you are thinking about starting a business of your own after twelfth class या आफ्टर your graduation, तो भी ये सारी case studies आपको मदद करेंगी ये एस्पेक्ट समझने में कि किस प्रकार से एक एंटरप्रेन्योर प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन ढूंढता है हमेशा instead of cribbing over that problem. ठीक है, तो चलिए kellogg's कैसे एग्जिस्टेंस में आया था उसके बारे में बात करते हैं। सो, दो भाई थे, ठीक है, दो भाई थे जो हॉस्पिटल में समवॉट काम करते थे, लाइक कुछ भी ऐसा काम करते थे। एक हॉस्पिटल था, उसमें दोनों भाई थे या दोस्त थे, I am not sure about that, but ठीक है अभी भाई मान लेते हैं हम, ठीक है। तो ये दोनों हॉस्पिटल में काम करते थे। सो, हॉस्पिटल में ये लोगों को, स्पेशली पेशेंट्स को, हेल्दी ईटिंग हैबिट्स के बारे में बताया करते थे। हेल्दी ईटिंग हैबिट्स के बारे में बताया करते थे पेशेंट्स को। बहुत बढ़िया। इन्होंने बहुत सारे पेशेंट्स की कॉफ़ी या जो अनहेल्दी चीज़ें होती हैं वो सारी छुड़वा दी थी। उनको बोला ये सब तुमने तुम्हें नहीं पीना चाहिए, that's not good for your health. और उन्हें इन रिटर्न अच्छे ऑप्शंस दिए जाते थे, लाइक कॉफ़ी का वीट से कुछ बनाया हुआ कुछ ऑल्टरनेटिव दिया था और बहुत सारे ऐसे you know अच्छे अच्छे हेल्दी प्रोडक्ट्स उनको खाने के लिए दिए, उनको सजेशन दिया कि ये सब खाना चाहिए इंस्टेड ऑफ जो भी तुम अभी बकवास चीज़ें खाते हो अनहेल्दी वे में। सो, हो क्या रहा था, एक हॉस्पिटल में दो लोग थे जो पेशेंट्स को हेल्दी हेल्दी हैबिट्स के बारे में बताते थे, ईटिंग हैबिट्स के बारे में बताते थे। उनकी जितनी भी अनहेल्दी हैबिट्स होती थी ईटिंग से रिलेटेड वो सारे की सारे उन्होंने बंद करवाने की कोशिश की और डिफरेंट डिफरेंट ऑल्टरनेटिव सब्सटीट्यूट्स उन्हें दिए करते थे instead of the unhealthy thing. Like जब किसी इंसान को बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही होती है, जब किसी बच्चे को बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही होती है फास्ट फूड की, तो उनके मदर्स कैसे उनको हेल्दी चीज़ों का एक कॉम्बिनेशन बना के दे देती हैं। और कोविड में तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी। मैंने बहुत सारे चैनल्स देखे थे उस टाइम पे जो इतने प्रॉस्परस हो रहे थे। कैसे हो रहे थे कि वो आपको you know बाहर का जो फास्ट फूड का सेम टेस्ट हेल्दी चीज़ों से बना के दिखा रहे थे। और ऐसा शायद एक शो भी है जिसमें एक लड़की जाती है डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में, वो वहाँ की, या शायद लड़का था, जाती है वहाँ के डिफरेंट डिफरेंट क्यूजीन सीख के आती है और उसके बाद घर आके आ, उसका एक हेल्दी वर्जन बनाती है, ठीक है। और फिर कंपेयर करते हैं टेस्ट को तो पता चलता है कि अरे it's almost similar to the fast food that you are eating out, but ये है उसका हेल्दियर वर्जन, ठीक है। तो ऐसे ही ये बहुत सारे ऐसे सब्स्टिट्यूट्स लोगों को दिया करते थे। अब इसमें क्या होता था, ये ना बहुत बार वीट से रिलेटेड कोई चीज़ बनाते थे, ठीक है, गेहूं से रिलेटेड। गेहूं को रोलर की मदद से काट के बड़ी बड़ी शीट्स बना दिया करते थे और मतलब पहले वीट का एक डो तैयार करते थे, उसके बाद रोलर की मदद से लंबी लंबी शीट्स वो कर दिया करते थे और ऐसे कुछ कुछ एक पर्टिकुलर वो बनाते थे, रेसिपी प्रिपेयर करते थे और पेशेंट्स को खिला दिया करते थे। अब एक बार ऐसा हुआ कि कहानी में आया थोड़ा सा ट्विस्ट। इन सब लोगों ने, जितने भी लेबर थे जो काम कर रहे थे, उन्होंने वीट का डो तैयार किया, ठीक है, और फिर उन्हें कहीं से कॉल आ गया सबको, तो उन लोगों को जाना पड़ा। ऐसे मानिए डो तैयार करके वो एक बर्तन में रख के गए हैं या जैसे मर्जी रख के गए हैं और उन्हें कहीं से कॉल आ गया, तो सारी की सारी लेबर वहां चली गई और जहां गई थी वहां से वापस आने में उनको लग गया थोड़ा सा टाइम। क्या हुआ, उनको वापस आने में लग गया थोड़ा सा समय और जो ये डो तैयार हुआ हुआ था ये हो गया बासी। क्या हुआ, डो तैयार किया वीट का, रखा हुआ था और एकदम से कॉल आ गया कुछ काम के लिए और सारे लेबर वहां भाग गई। जब तक वापस आए काफी समय बीत चुका था और डो क्या था, स्टेल हो चुका था, बासी हो चुका था। अब बासी हो गया तो फिर इन्होंने बोला अब क्या करें, मतलब एक ऑप्शन ऐसे फेंक दें, दूसरा ऑप्शन है नहीं इसी के साथ कुछ ना कुछ ताबड़तोड़ करें। तो इन्होंने बोला नहीं फेंकते तो नहीं है हम, हम इसी डो का इस्तेमाल करते हैं, मतलब ट्राई करते हैं इसी को रोलर की मदद से शीट्स में कन्वर्ट करने का, थोड़ा बहुत करते हैं, मेहनत होगा जो भी हो जाएगा। तो रोलर जैसे ही इन्होंने चलाया वो लॉन्ग शीट्स तो नहीं बनी, लेकिन पापड़ के रूप में कुछ ऐसा ज़रूर सामने आया इनके, मतलब जो शीट्स बननी चाहिए थी, लंबी लंबी शीट्स कटनी चाहिए थी डो की मदद से, वो नहीं कट पाई क्योंकि डो क्या हो चुका था, स्टेल हो चुका था, बासी हो चुका था। तो अब जब ये काटने की कोशिश कर रहे थे तो वो छोटे छोटे पापड़ के रूप में निकल रहा था। और जब उन पापड़ों को, मतलब सॉरी not <laughs> पापड़ों को, जब उन पापड़ को इन लोगों ने बेक किया या फिर फ्राई किया या जो भी किया, तो इनको एक नया सीरियल मिला, एक नए टेस्ट के साथ। एंड ये थी kellogg's की इन्वेंशन। दोबारा से बताऊं हुआ क्या? हुआ ये कि हॉस्पिटल में दो भाई काम कर रहे थे, एक अलग पोस्ट पे था, एक अलग पोस्ट पे था। हॉस्पिटल में पेशेंट्स को हेल्दी ईटिंग हैबिट्स के बारे में सिखाया जाता था और बहुत सारे ऐसे ऑल्टरनेटिव्स दिए जाते थे अनहेल्दी फूड्स के, जो इनकी मदद करते थे अनहेल्दी फूड से दूर रहने में, ठीक है। तो उसमें एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट ऐसा था जिसमें वीट के डो बनाया जाता, वीट से डो बनाया जाता था और उसे रोलर की मदद से लंबे लंबे शीट्स में काटा जाता था और उससे कुछ बनाया जाता था। एक बार यही हुआ कि यही डो तैयार हुआ वीट का और काम कर रहे थे, कुछ कुछ बना रहे थे, बट उनको कॉल आ गई कहीं से, तो उन लोगों को जाना पड़ा। जब वो गए, वापस आने पे उन्होंने देखा कि डो तो क्या हो चुका है, बासी हो चुका है। इन्होंने बोला कोई बात नहीं, फिर भी एक बार ट्राई करते हैं, रोलर की मदद से काटने की कोशिश करते हैं, लंबे लंबे शीट्स फॉर्म करने की कोशिश करते हैं। बट क्योंकि वो इतना ड्राई हो चुका था, इतना पुराना हो चुका था कि इन्होंने जब काटने की कोशिश की तो वो छोटे छोटे फ्लेक्स में कन्वर्ट हो गया। तो उन्होंने बोला चलो एक बार इसी के साथ थोड़ा एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं, इसी को बेक करके देखते हैं। और जब बेक करके देखा उन्होंने तो एक नया ही प्रोडक्ट एग्जिस्टेंस में आ गया था। तो आप देखिए कि यहाँ पे इनोवेशन कैसे हुआ, बाय मिस्टेक हुआ, मतलब you were doing something else और बाय चांस एक नई चीज़ एग्जिस्टेंस में आ गई। बट ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जितना भी काम चल रहा था वो किसके लिए चल रहा था, पेशेंट्स के लिए चल रहा था, पेशेंट्स के लिए चीज़ें प्रिपेयर हो रही थी। तो ये जो नई चीज़ एग्जिस्टेंस में आई थी ना, ये स्टार्टिंग में सिर्फ और सिर्फ पेशेंट्स को खिलाई जाती थी। बहुत बाद में, बहुत लेटर स्टेज में इस चीज़ को जनरल पब्लिक के लिए ओपन किया और उन लोगों का ये फेवरेट ब्रेकफास्ट बन गया। मैंने देखा है बहुत सारे लोग ऐसे हैं अभी जो इसके बिना जिनका ब्रेकफास्ट इनकम्प्लीट होता है, उनको हर जगह जाके यही सब खाना होता है। सो इंडीड शुरुआत कैसे हुई थी, पेशेंट्स के एक फूड से हुई थी और ultimately it got converted into people's most favourite breakfast. चलिए मैं आपको अब यहाँ पे स्टोरी पूरी पढ़वा देती हूँ क्या लिखी है kellogg's में।
It says most entrepreneurial ventures have survived when they solve problems of people, understanding their needs and accordingly changing the product of their needs. ये बोल रहे हैं ज़्यादातर जो entrepreneurs होते हैं वो तभी सर्वाइव कर पाते हैं जब वो ऐसी चीज़ें लेके आते हैं जो लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करती हैं, मतलब लोगों की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन लेके आते हैं, तभी उनकी पर्टिकुलर एंटरप्राइज चल पाती है, उनका वेंचर चल पाता है। सो, यहाँ पे स्टडी kellogg's की स्टोरी बताई हुई है कि अठारह सौ चौरानवे में अठारह सौ चौरानवे में Doctor John Harvey Kellogg was superintendent of a famous hospital and health spa in Battle Creek, Michigan. So eighteen ninety four में क्या हुआ, डॉक्टर john harvey kellogg थे, ठीक है। आ, अच्छा, इनके दो दो सरनेम है, वैसे यूजुअली मैंने हार्वे करके सरनेम ही सुना है, इनका सरनेम kellogg's भी है, तो मतलब दो दो सरनेम थे टाइप्स। तो ना एटीन नाइन्टी फोर में ये एक हॉस्पिटल के, एक बहुत फेमस हॉस्पिटल के सुपरिटेंडेंट थे और हेल्थ स्पा भी था, मतलब हॉस्पिटल एंड हेल्थ स्पा दोनों चीज़ें थी। His younger brother Will Keith Kellogg, इनके एक छोटे भाई थे, was all was a business manager, वो बिजनेस मैनेजर थे, वो हॉस्पिटल में नहीं थे। सॉरी, मैंने थोड़ा सा फैक्ट वो बोल दिया क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि शायद भाई थे या पता नहीं कौन थे, बट ये उनके भाई थे, लेकिन ये बिजनेस मैनेजर थे इंस्टेड ऑफ हॉस्पिटल में वो करने के। The hospital stressed healthful living and kept its patients on a diet that eliminated caffeine, meat, alcohol and tobacco. जो हॉस्पिटल था वो अपने पेशेंट्स की हेल्दी हैबिट्स को लेके बहुत ज़्यादा कंसर्न था, सो वो हमेशा एलिमिनेट करना चाहता था उनकी डाइट से कैफीन, मीट, अल्कोहल और टोबैको को, क्योंकि ये सारी चीज़ें किसी भी इंसान के लिए अच्छी नहीं होती हैं। The brothers invented many foods that were made from grains, including a coffee substitute and a type of granola, which they forced through rollers and rolled into long sheets of dough. इन दोनों भाइयों ने, हॉस्पिटल के जो सुपरिटेंडेंट थे और बिजनेस मैनेजर जो थे will Keith, दोनों ने ही मिलके बहुत सारे ऐसे फूड इन्वेंट किए थे पेशेंट्स के लिए, जिसमें कॉफ़ी का एक सब्स्टिट्यूट था जो कि ग्रेन से मिलके बनता है, और एक ग्रेनोला जो कि बेसिकली रोलर्स की मदद से फोर्स करके डो की लॉन्ग शीट्स में कन्वर्ट करके कुछ बनाया जाता था। One day after cooking some wheat the men were called away. एक दिन क्या हुआ कि वीट को थोड़ा सा कुक करने के बाद जो आदमी लोग थे उनको बुला लिया गया। When they finally returned the wheat had become stale. जब ये वापस आए तो वीट क्या हो चुका था, स्टेल हो चुका था। एक्चुअली डो नहीं प्रिपेयर किया था, डो प्रिपेयर करने के बाद इन्होंने वीट को थोड़ा सा बेक भी किया था, मतलब थोड़ा सा कुक किया था, ठीक है। They decided to force the tempered grain through the rollers anyway. तो इन्होंने डिसाइड किया कि स्टेल हो चुका है बट स्टिल it's okay, हम इसको फिर भी थोड़ा सा इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। Surprisingly the grain did not come out in long sheets of dough, instead Each wheat berry was flattened and came out as a thin flake. But जैसा इन्होंने एक्सपेक्ट किया था वैसा नहीं हुआ था, वो लॉन्ग शीट्स के रूप में कन्वर्ट नहीं हुए, वो छोटे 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 टुकड़ों में फ्लेक के रूप में आ, निकल के बाहर आए। The brothers baked the flakes and were delighted with their new invention. जो दोनों भाई थे उन्होंने उस चीज़ को बेक किया और बहुत डिलाइटेड थे वो अपनी नई इन्वेंशन के साथ। They realize that they have discovered a new and delicious cereal. इनको रियलाइज़ हुआ कि इन्होंने एक नया और डिलीशियस सीरियल क्या किया है, प्रोड्यूस किया है, इन्वेंट किया है। But they had no way of knowing that they had accidentally invented a whole new industry. पर इनको कोई आइडिया नहीं था, इन्होंने एक ऑल टुगेदर न्यू टाइप की इंडस्ट्री खोल ली थी। Will Keith Kellogg eventually opened his own cereal business and its most famous product is still sold today. Will Keith ने क्या किया, अपना खुद का सीरियल बिजनेस स्टार्ट कर लिया और इनके जो भी सबसे फेमस प्रोडक्ट था वो आज भी बिकता है मार्केट में। It wasn't until nineteen zero six that Kellogg's cornflakes were made available to the general public. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि पहले kellogg's सिर्फ और सिर्फ पेशेंट्स को खिलाए जाते थे, बट नाइनटीन ज़ीरो सिक्स में फाइनली ये जनरल पब्लिक के लिए बाहर निकाले गए, उनको मौका दिया गया कि चलिए आप भी टेस्ट करिए, और आज की डेट में ही सबके मोस्ट फेवरेट ब्रेकफास्ट के रूप में सर्व किए जाते हैं। सो, ये हो गई हमारे kellogg's की स्टोरी। ओके, अब यहाँ पे एक छोटू सा टॉपिक था, इससे पहले ही था आपकी बुक में, कि एंटरप्रेन्योर कौन होता है। सो, एक बहुत ही सिंपल आंसर है, एंटरप्रेन्योर वो इंसान है जो रिस्क लेता है। एंटरप्रेन्योर वो इंसान है जो रिस्क लेता है। उसके बाद ये बोलते हैं why are they called problem solvers. Entrepreneurs को प्रॉब्लम सॉल्वर्स क्यों बोला जाता है? सो आंसर में ये बोलते हैं entrepreneurial actions are efforts to solve problems for others, therefore entrepreneurs are problem solvers. When one solves a problem, a new value is created. In the business world, problem solvers take risk but often create value by solving a customer or market problem, which is key to creating a profitable enterprise. The more or larger problems an entrepreneurial organization solves, the more profit it can generate. ये बोलते हैं जितना आप लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करोगे उतना ही प्रॉफिट आप जनरेट करोगे। क्योंकि देखो, अगर मैं कोई ऐसी चीज़ लेके आ रही हूँ जो लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करे तो लोग भर भर के वो चीज़ खरीदेंगे। जब लोग भर भर के वो चीज़ खरीदेंगे तो मुझे पूरा अपॉर्चुनिटी मिलेगा प्रॉफिट कमाने का उस पर्टिकुलर चीज़ पे, राइट। सो मैं तो प्रॉफिट कमाऊंगी कमाऊंगी उस चीज़ में। एंड जैसे ही आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, आप वैल्यू एडिशन कर रहे हैं, वैल्यू क्रिएशन कर रहे हैं। आप जैसे ही ऐसा करेंगे लोग आपके ऑर्गेनाइजेशन की टूवर्ड्स खुद ही चल के आएंगे। और एंटरप्राइज में मतलब आपको जब प्रॉब्लम सॉल्व करना होता है तो काइंड ऑफ आपको रिस्क लेना पड़ता है, और वो तो आपने सुना ही होगा, more the risk more will be the profit, right. वैसे अब वो एप्ट नहीं माना जाता है आज की डेट में, मतलब पार्शली करेक्ट माना जाता है, लेकिन जो भी है पार्शली तो करेक्ट है ना। सो, जितना रिस्क एक एंटरप्रेन्योर लेता है उतना प्रॉफिट जनरेट करने का प्रोबेबिलिटी uh, उसका इंक्रीज हो जाता है, ठीक है।
सो, ये हो गया हमारा एक और case study, और अलॉन्ग विद that मैंने आपको दो छोटे छोटे से जो टॉपिक थे वो साथ में ही बता दिए। अब इसके बाद वाली जो वीडियो आएगी उसमें बहुत सारे case studies हैं। उसमें पोटैटो चिप्स कैसे एग्जिस्टेंस में आए थे, पेस मेकर कैसे एग्जिस्टेंस में आया था, माइक्रोवेव ओवन कैसे एग्जिस्टेंस में आया था, वो सारी चीज़ें हम एक ही पर्टिकुलर वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वाली वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, लिंक तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड now I hope आपको kellogg's वाली स्टोरी बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी कि यहाँ पे kellogg's का जो जन्म हुआ था वो बाय चांस हो गया था, किसी ने अलग से एफर्ट्स नहीं लगाए थे, ठीक है। सो, कई बार ऐसा भी होता है, जैसे कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी बोला था, कई बार आपका एंटरप्राइज बाय मिस्टेक या ऐसे ही रैंडम चीज़ों की वजह से बन जाता है। सो इंडीड बहुत अच्छी चीज़ है, किसी के साथ कुछ भी हो सकता है, कभी भी उसको तरक्की मिल सकती है, तो that's a good thing, right. List जो है, प्लेलिस्ट जो है हमारे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड अगर आपको कोई डाउट्स हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई वीडियो नहीं मिल पा रहा है तो उसके लिए आप जा सकते हैं गूगल पे। गूगल पे टाइप करिएगा magnet brains dot com. जैसे ही मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम आप टाइप करेंगे आपको एक वेब पेज खुला हुआ दिख जाएगा। इसमें आपको जाना है C B S E K to twelve English medium में, और यहाँ पे क्लास इलेवेंथ पे you have to click. Class eleventh पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको सारी फैकल्टीज दिख जाएंगी, जिसमें आपको मैं भी नज़र आ जाऊंगी बिजनेस स्टडीज़ और एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाते हुए। आपको जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है आप उसके वॉच now पे क्लिक करिएगा। जैसे ही आप वॉच now पे क्लिक करेंगे आपको सीक्वेंस में सारी की सारी वीडियोस मिल जाएंगे। इन वीडियोस में आपको पता चल जाएगा कि हर चैप्टर में कितने लेक्चर्स बने हुए हैं, हर लेक्चर की ड्यूरेशन क्या है। ये देखने के बाद आप कोई भी एक पर्टिकुलर वीडियो को क्लिक कर सकते हैं, उसे देख सकते हैं, और जो भी डाउट्स आएंगे वो कमेंट सेक्शन में पूछ भी सकते हैं। और इसके बाद आप Magnet Brains को thank you बोल सकते हैं, क्योंकि Magnet Brains आपको दे रहा है हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन बिना किसी पेड उसके, ठीक है। सो इस चीज़ का भरपूर फ़ायदा उठाइए एंड इस चैनल को जितना प्यार हमेशा आपने दिया है उतना ही देते रहिए। Thank you so much for watching this video.